एक बात तो सही है कि अगर बीजेपी के रिंग में उतर करके बीजेपी की ही तरह कांग्रेस करेगी तो शायद ये बात ठीक कहना है कि उसमें बहुत लाभ शायद बीजेपी कांग्रेस को कांग्रेस को नहीं मिलेगा और कांग्रेस बीजेपी के रिंग में उतर के वैसे ही लड़ाई करेगी। लेकिन हम एक, एक छोटा एग्जाम्पल देते हैं। एक प्रोफेसर साहब थे, बॉटनी के प्रोफेसर थे, विश्व हिंदू परिषद के वो सदस्य थे और अक्सर वो हर सामाजिक कार्यों में अपनी उपस्थिति रखते थे और बहुत विनम्र, बहुत सधे हुए, बहुत ईमानदार, बहुत सामाजिक प्राणी थे, विश्व हिंदू परिषद। दूसरी तरफ एक प्रोफेसर साहब थे, कम्युनिस्ट के प्रोफेसर थे, कम्युनिस्ट पार्टी के थे, सी पी आई सी पी आई के थे और वो हिंदी के प्रखर विद्वान थे और वो संस्कृत में जब वो बोलते थे, कम्युनिस्ट पार्टी के नेता की मैं बात कह रहा हूं, तो विश्व हिंदू परिषद वाले जो बॉटनी के प्रोफेसर थे वो बैकबेंच पे चले जाते थे और उनको धर्म की परिभाषा बतलाते थे। वो तो बोलते थे, साहब आप तो धर्म को हमसे ज्यादा जानते हैं, तो फिर आप कम्युनिस्ट पार्टी में क्या कर रहे हैं? तो बोला कि अब हम कर रहे हैं, कम्युनिस्ट पार्टी में हैं इसलिए कि हम आपको धर्म से ज्यादा जानते हैं। अब आप देखिए कि कम्युनिस्ट पार्टी में रहते हुए विश्व हिंदू परिषद के लोग धार्मिक चीजों को ठीक से डिफाइन नहीं कर पाते थे। वो अपने कर्म से तो प्रभावित करते थे लेकिन कम्युनिस्ट हावी हो जाता था। तात्पर्य कहने का यह है कि अगर गदा लेकर के rahulgandhi उतरते हैं तो गदा को ठीक तरीके से डिफाइन करें और अगर वो उसमें करने में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। देखिए इलेक्शन का जो इलेक्शनियरिंग जो है वो अलग अलग तरीके से चलता हमेशा नहीं। अभी शैलेश जी ने कहा कि जनेऊ दिखा करके उन्होंने गलती की, हो सकता है कि उस समय विशेष में उनको लगा कि जनेऊ दिखाने से कुछ मिल जाएगा, वो एक मिस्टेक हो सकता है, बाद में उसका आकलन किया। लेकिन on the spur of the moment जो स्ट्रैटेजी बनानी पड़ती है, जो कर्नाटक में कामयाब हो गई कि बजरंगबली का गदा हमारा काम हो गया, तो ऐसा हो सकता है अभी जो, और कमलनाथ मास्टर आदमी है और जनता की नब्ज को अभी धीरेन्द्र शास्त्री को जो खड़ा किया जा रहा है वो बहुत बड़ी स्ट्रैटेजी है। तो कमलनाथ इस बात को जानते हैं कि एक वर्ग है जो युवा वर्ग है और उसको एक अफीम हो रहा है, तो दूसरा भी लगाते हैं, देखते हैं उसमें से कुछ अट्रैक्शन आता है कि नहीं। ये ट्रायल एंड एरर है, ये कोई एकदम से आइडियोलॉजिकल पोजिशनिंग नहीं हो सकती है। एक जगह विशेष के लिए हो सकता है कि चुनावी रणनीति का वो हिस्सा हो, लेकिन लार्जर पर्सपेक्टिव में मैं शैलेश जी की बात से सहमत हूं कि उनको रोजगार, शिक्षा और सामाजिक सिक्योरिटी, इसके मुद्दे को, किसानों की सिक्योरिटी को अगर लेकर के ठीक नैरेटिव तैयार करे और इंक्लूसिव पॉलिटिक्स करे तो कांग्रेस की पोजीशनिंग हो सकती है।